हाय अनिल जी, मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि अगर मुझे किसी किस्म का इन्वेस्टमेंट करना हो तो मुझे किस चीज़ में इन्वेस्ट करना चाहिए? I would like to know your expertise on it.
जी, तो इन्वेस्टमेंट करने के लिए तमन्ना जी आपको एक प्रॉपर पोर्टफोलियो बनाना चाहिए जहाँ पर आपको अलग अलग एसेट क्लास में इन्वेस्ट करना है, सिर्फ एक में नहीं।
हम्म हम्म अच्छा।
और इसके लिए मैं इनको है ना वो हंड्रेड वाला रूल बताना चाहता हूँ।
हंड्रेड का रूल?
हाँ, ये हंड्रेड का रूल ये है संदीप की आपकी जितनी उम्र है उसको सौ से घटा लीजिए।
अच्छा।
कितनी उम्र है आपकी?
थर्टी फाइव
हाँ, तमन्ना जी की भी लगभग उतनी होगी होगी। तो समझिए उनकी उम्र पैंतीस साल है, तो सौ में से पैंतीस घटा लीजिए, कितने बचे?
हम्म
पैंसठ।
पैंसठ।
तो आपका पैंसठ परसेंट हिस्सा आपका इक्विटी में जाना चाहिए, आपका जो भी इन्वेस्टमेंट है।
नहीं, मैंने तो बता दिया, वो बताएँगे क्या अपनी एज?
बिल्कुल, वो हमें बताए ना बताए, उन्हें पता होना चाहिए कि उन्हें कितना डालना है। तो सौ साल वाला रूल है ना, मतलब इसमें हम अज्यूम करके चलते हैं कि आप सौ साल जिएंगे, ठीक है, ये एजम्पशन है। और इस एजम्पशन में जितना आप जी चुके हैं उतना हटा दीजिए, जितना आप उम्र बाकी है उतना आपका इक्विटी में निवेश होना चाहिए। फिर हर, हर आदमी के लिए अलग अलग हो सकता है, थोड़ा किसी को रिस्क कम लेना है, किसी को ज़्यादा, लेकिन लेकिन एक थंब रूल ये है, हंड्रेड ईयर्स वाला रूल बना लीजिए। तो सिक्सटी फाइव परसेंट तमन्ना जी आपका पैसा लगेगा इक्विटी में, ठीक है, और बाकी पैसा आप थोड़ा फिक्स इनकम में डेट फंड में लगा सकती हैं।
हम्म
तो थोड़ा डेट में डाल दीजिए, थोड़ा एक और थोड़ा दूसरा डेट म्यूचुअल फंड, डेट में जो डालना है एफडी के बजाय डेट म्यूचुअल फंड में डालें।
अच्छा।
एकदम रिस्क फ्री चाहिए तो आपको गिल्ट फंड में डाल देना है। थोड़ा हल्का सा रिस्क ले सकती है तो बॉन्ड फंड, इनकम फंड में पैसा डाल दीजिए। तो आपको पैसा डेट में भी रखना है, इक्विटी में भी। और क्योंकि वो कह रहे हैं कि पूरी प्रॉपर फाइनेंशियल प्लानिंग करनी है तो वो ज़रूरी है।
हम्म तो आपको थोड़ा पैसा डेट फंड में भी रखना है और थोड़ा उसके साथ साथ आप चाहें तो एफडी में भी रख सकते हैं, लेकिन एफडी में आज और कल ही मौका है ना।
हाँ हाँ, ब्याज दरें घटने वाली, इसलिए हाँ बिल्कुल ये बात सही है। ब्याज दरें घटने की संभावना है तो एफडी के रेट्स कम होंगे तो तुरंत लगा दिए। हाँ, एक चीज़ और है जो मैं तमन्ना जी के लिए स्पेसिफिकली कहना चाहता हूँ कि आपको रियल एस्टेट और गोल्ड ये जितनी ज़रूरत है उसके मुताबिक खरीद लीजिए, क्योंकि आप शो बिजनेस में देखिए आमतौर पर बड़े बड़े स्टार खुद के घर में ही रहना पसंद करते हैं, किराए में तो रहेंगे नहीं।
हम्म
अगर आपके पास है तब तो अच्छी बात है, तब और मत खरीदिए, नहीं है तो प्रॉपर्टी खरीद लीजिए।
हम्म
और गोल्ड आपको जितनी ज़रूरत है पहनने दिखाने की उतना खरीद लीजिए, बाकी इन्वेस्टमेंट कंजम्पशन के लिहाज से जितनी ज़रूरत है ज़रूरत के मुताबिक खरीदिए, इन्वेस्टमेंट के हिसाब से नहीं, क्योंकि वो एक तरह से इन्वेस्टमेंट भी हो ही जाएगा।
मतलब कंजम्पशन कंजम्पशन के लिहाज से। चलिए तो ठीक है, ये हो गया।
कुछ तो ज्वेलरी वो रखेंगी, प्रॉपर्टी तो होंगी, तो एक घर थोड़ी ज्वेलरी ये ठीक है, इन्वेस्टमेंट कम आपका कंजम्पशन हो गया।
हाँ बिल्कुल।
बाकी डेट फंड में पैसा डालिए और इक्विटी में साठ पैंसठ परसेंट आपका इक्विटी में होना चाहिए, बीस परसेंट पच्चीस परसेंट डेट में होना चाहिए, और बाकी दस परसेंट पंद्रह परसेंट आप गोल्ड और प्रॉपर्टी में डाल सकते हैं।
मैं Anil Singhvi जी जो मार्केट गुरु हैं उनसे एक सवाल पूछना चाहूँगी क्योंकि मुझे बिजनेस और टेक में बहुत इंटरेस्ट है कि अगर मुझे इंडिया में कहीं इन्वेस्ट करना चाहूँ मैं जो एजुकेशन रिलेटेड हो या फीमेल रिलेटेड हो तो वो क्या होगा?
हम्म तो एजुकेशन और फीमेल रिलेटेड। तो पहली बात मतलब मेरे पास ऐसा क्वेश्चन आया जो <laughs> सीधे स्टॉक से या इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड नहीं, बिजनेस में इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड है। तो दो चीज़ कर सकती है प्रियंका जी। एक तो एजुकेशन से रिलेटेड बहुत सारे ऑनलाइन स्टार्टअप्स हैं जो बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं। मतलब वो चाहे आ, मतलब आप एकदम बेसिक एजुकेशन से लेकर एकदम हायर टेक्निकल एजुकेशन को लेकर, और ऑनलाइन जो पढ़ाई वाला सिस्टम है हमारे ज़माने में होता नहीं। हमारे तो जब तक टीचर है ना वो लकड़ी से लेके सामने बैठकर पढ़ाए ना तब हम पढ़ते नहीं थे। लेकिन आजकल बच्चे क्लासेस में जाना प्रीफर नहीं करते हैं, ऑनलाइन अपनी सहूलियत से पढ़ना चाहते हैं, अपने हिसाब से पढ़ना चाहते हैं। तो ऑनलाइन एजुकेशन वाले स्टार्टअप्स ढेर सारे हैं हिंदुस्तान में, अक्रॉस वर्ल्ड है, वहाँ आप निवेश कर सकती हैं। और इन्हें तो स्टार्टअप्स में इन्वेस्टमेंट करने का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस भी है। हाल ही में इन्होंने दो तीन बढ़िया इन्वेस्टमेंट किया है, तो मुझे लगता है एक वो बहुत बढ़िया मौका होगा इनके लिए इन्वेस्ट करने का। और जहाँ तक महिलाओं के लिए सवाल, एक महिलाओं के लिए एक बहुत बढ़िया बिजनेस मॉडल है जो प्रियंका कर सकती है मेरे ख्याल से, माइक्रो फाइनेंसिंग, जो एकदम छोटे लेवल पर महिलाएं काम करती है ना, कोई सिलाई मशीन वाले हुए, कोई इस तरह से पापड़ अचार बनाने वाली हुई, एकदम वो उस लेवल पे जिनको 2000, 5000, 10000 की फाइनेंसिंग चाहिए। और आमतौर पर एक बात समझिए, जो है ना एन पी और बैड डेब्ट्स करते हैं वो लोग जो 5000 और 10000 करोड़ रुपए का लोन लेते हैं। <laughs> 5000 और 10000 रुपए का लोन लेने वाला आदमी बाई नेचर ईमानदार होता है और वो पैसा वापस रिटर्न करना चाहता है। तो वहाँ पर आपके लिए थोड़े बहुत एन पी होंगे भी तब भी कोई दिक्कत नहीं, नेट नेट आप प्रॉफिट में रहेंगे। और दूसरी चीज़, वैसे भी आप तो महिलाओं के लिए काफ़ी फिलैंथ्रोपी करना चाहती है, तो इसे फिलैंथ्रोपी के तौर पर देखिए और पैसा बन जाए तो और भी अच्छी चीज़ बनेगा भी। तो माइक्रो फाइनेंसिंग वाला बिजनेस मुझे लगता है महिलाओं के लिए वो बहुत अच्छा है।
वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे ट्रेडर्स और इन्वेस्टर्स परेशान हैं स्टॉक मार्केट में उन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म से जो बार बार क्रैश हो जाते हैं और फुल टाइम सर्विस ब्रोकर का फैसिलिटी भी नहीं देते हैं, काफी हाई ब्रोकरेज चार्ज करके भी। ठीक है दोस्तों, तो इसके लिए दोस्तों मैं आपके लिए एक सोल्यूशन लेके आया हूं कि आपको एंजल ब्रोकिंग के अंदर अकाउंट खुलवाना है दोस्तों। ये आपको दोस्तों जीरोधा से पांच रुपए सस्ता पड़ेगा, जहां जीरोधा पर ट्रेड के ऊपर आपको बीस रुपए चार्ज करता है दोस्तों। एंजल ब्रोकिंग आपको चार्ज करेगा केवल पंद्रह रुपए। और दोस्तों यहाँ पे आपको फुल टाइम सर्विस ब्रोकर की सर्विस भी मिलेगी, मतलब कि दोस्तों आपको चौबीस घंटे कस्टमर सपोर्ट मिलेगा, आपको तीस साल का ट्रस्ट मिलेगा दोस्तों यहाँ पे। और सबसे बड़ी बात दोस्तों, आपको स्टॉक्स की एनालिसिस भी मिलेगी। तो दोस्तों अगर आप एंजल ब्रोकिंग के अंदर अकाउंट खुलवाना चाहते हैं और आप डिस्काउंट ब्रोकर से भी कम प्राइस में फुल टाइम सर्विस ब्रोकर का लाभ उठाना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, जाइए लिंक पे क्लिक करके एंजल ब्रोकिंग के अंदर अकाउंट खुलवाइए। तो बस दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और दोस्तों ये कोई भी स्टॉक खरीदने से पहले अपनी दस मिनट की एनालिसिस जरूर करिएगा, क्योंकि दोस्तों पैसे आपके हैं तो जिम्मेदारी भी आपकी ही होगी किसी स्टॉक में खरीदने या बेचने की। धन्यवाद।